आज मैं बात करने वाला हूं उस इंसान के बारे में जो सुबह से शाम तक मेहनत करता है और रोज़ मेहनत करता है और पैसा कमाता है और अपने बैंक अकाउंट में रख देता है। उसके बारे में बात करूंगा और एक ऐसे इंसान के बारे में बात करूंगा जो कि उस पैसे को कमाता ज़रूर है बट कभी भी अपने बैंक अकाउंट में रखता ही नहीं है। वो उस पैसे को बोलता है, बेटा आपको मैंने कमाया, अब आप औरों को कमा कर लाओ। कैसे कैसे पॉसिबल है, ऐसा भी क्या हो सकता है? तो आइए आज मैं आपको समझा देता हूँ कैसे ये चीज़ें काम करती हैं और आप भी ये चीज़ कैसे कर सकते हो। सबसे पहली बात आती है, जब हम पैसे के बारे में बात करते हैं तो पैसे का नाम आते ही लोगों के माइंड में आ जाता है कि यार पैसा तो बहुत ही कीमती चीज़ है और इसको संभाल के रखना चाहिए, इसको जितना ज़्यादा हो सके उसको सेव करके रखना चाहिए कि कहीं ख़त्म ना हो जाए। अब बात आती है जब आप नए नए इंसान होते हो, लाइक आपने अपनी स्टार्टिंग की, जॉब करनी स्टार्टिंग की, तो आप क्या करते हो, आप अपने टाइम को सेल कर रहे हो, किसके लिए? पैसे के लिए। क्लियर? ये थोड़ी सी इक्वेशन है जो सबको समझ में आती होगी। अब बात आती है, क्या कभी ऐसा हो सकता है कि आप अपने पैसे से काम करवाओ? किसके लिए? कि भाई तू और ज़्यादा पैसा कमा कर ला। ऐसा होता है? 90% टाइम ऐसा नहीं होता। क्यों नहीं होता? ध्यान से समझो। आपके माइंड में बचपन से ये चीज़ें डाल दी जाती है कि बेटा ट्वेल्थ क्लास के अंदर 90% मार्क्स लाओ, अगर आपको जॉब चाहिए तो भी आप अपने ग्रेजुएशन के अंदर 80 टू 90% मार्क्स लाओ, कोई एग्जाम क्लियर करो, उसके बाद में आप क्या करो, जॉब करो, कोई जॉब करने के बाद में उसमें एक्सपीरियंस गेन करो 4 टू 5 ईयर। इतने जाते जाते बंदा 30 या 35 प्लस का हो जाता है, उसका मोटिवेशन पूरा ज़ीरो हो जाता है। तो वो कभी भी पैसे से काम कैसे कराया जाता है इसके बारे में सीख ही नहीं पाता, जिसको फाइनेंशियल एजुकेशन बोलते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर हमें अपना शरीर बनाना है तो हमें जिम जाना पड़ता है, अगर हमें अपनी नॉलेज बढ़ानी है तो हमें बुक्स पढ़नी पड़ती है। सेम अगर हमें अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को सुधारना है तो हमें पैसे के बारे में सीखना, समझना, कैसे काम करता है उसके बारे में समझना ज़रूरी हो जाता है। और अगर आप ये कॉन्सेप्ट समझ गए, ये कॉन्सेप्ट जो है किसी भी बुक्स में नहीं सिखाया जाता, ये किसी कॉलेजेस में नहीं सिखाया जाता, क्योंकि वहां पे आपको नौकर बनने की प्लानिंग करी जाती है, ना कि मालिक बनने की। अगर आपने पैसे को काम पे लगाना सीख गए तो आप काम ही नहीं करोगे। ये है रियलिटी। काफी टाइम मुझसे मेरे घर वाले मजाक मजाक में पूछते हैं कैसा चल रहा है, मैं कहता हूं मैं कुछ नहीं करता हूं, मैं एक्चुअल में कुछ सच में करता भी नहीं हूं। मेरा पैसा अगर मेरे लिए काम कर रहा है और मुझे उससे काम कराना आता है तो मैं उस पैसे का मालिक बनना ज़्यादा प्रेफर करूंगा। ये चीज़ आप लोगों को भी समझनी चाहिए कि पैसे से काम कैसे कराया जाता है और लोग कराते कैसे हैं यार, ये चीज़ कैसे होती है। देखो, आपने अपना टाइम बेचा, पैसा कमाया, पैसा कमाकर लोग क्या करते हैं, सेफ्टी के लिए वो बैंक में रखते हैं। ठीक है, बैंक में रखने के बाद, यहां से मैं स्टार्टिंग से समझाता हूं, यहां पे मैंने बैंक में पैसा रखा। अब रखने के बाद होता क्या है, बैंक इस चीज़ को क्या करता है, पहले तो वो लोगों को ब्याज पे देता है कि भाई तुम इंटरेस्ट हमें देते रहना इतने परसेंट, तुम्हें कार खरीदनी है, घर खरीदना है, जो खरीदना है खरीदो, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा पैसा जो बचा, बैंक क्या करता है, स्मार्टली कुछ लोगों को हायर करता है। आपने देखा होगा कि जो बड़ी बड़ी लाइक आईआईटी, आईआईएम, इन लोगों से पढ़े हुए जो लोग होते हैं उन लोगों को बैंक्स जो होते हैं अपने म्यूचुअल फंड बनाते हैं और उनके अंदर इन लोगों को हायर करते हैं। उनकी स्ट्रैटेजीज होती है, उनको पता होता है कि पैसा काम कैसे करता है, उनका काम है प्रोफेशनल। सो आपका पैसा जो यहाँ पे बैंक में आपको चार परसेंट का सालाना का ब्याज देता है ना मेरे भाई, वही वही पैसा बैंक वाले क्या करते हैं अपने म्यूचुअल फंड में। जैसे आपने नाम सुना होगा कि SBI mutual fund, HDFC mutual fund, ये किसके पैसे होते हैं भाई? ये आपके पैसे होते हैं, ये किसी और के पैसे नहीं होते। बैंक के पास तो पैसा कहां से आया, वो आपका ही तो है ना। क्लियर? सो अब क्या हुआ, यहां पर कुछ मोटी पार्टी बोल सकते हो, जो पढ़े लिखे लोग हैं वो लोग यहाँ पे बैठ जाते हैं आपके पैसे को लेकर। अब वो यहाँ पे करते क्या है, उनका काम है कि मंथली बेसिस पे फोर परसेंट, फाइव परसेंट और कभी एक्सट्रीम हो गया तो सेवन परसेंट तक का रिटर्न निकाल लो, बस। वो केवल इतनी चीजें करने के पीछे काम करते हैं। और कैसे काम करते हैं समझो। मैक्सिमम टाइम नाइंटी परसेंट टाइम जो आपका पैसा होगा वो मार्केट में लगेगा। कहां पर लगेगा? शेयर मार्केट में। आपको बोला जाता है शेयर मार्केट जुआ है, आपको बोला जाता है शेयर मार्केट हाईली वोलेटाइल है, बहुत ज्यादा रिस्क है, नुकसान हो जाएगा, आप लुट जाओगे, बर्बाद हो जाओगे, ताकि आप पैनिक सिचुएशन में आओगे, भाई अपने बस की ना है, हमने तो मेहनत करके कमाया, हम तो चार परसेंट सालाना ले लेंगे, हम खुश हैं। अगर ये वाली मेंटलिटी आपने चेंज नहीं की ना तो कभी भी पैसे से काम कैसे करवाना है समझ में नहीं आने वाला। अब शेयर मार्केट को लोग जुआ मानते हैं, बट उनके घर में देखोगे तो नाइन्टी परसेंट जो प्रोडक्ट्स है ना वो शेयर मार्केट में लिस्टेड है। लाइक कंपनी जो उस प्रोडक्ट को बनाती है वो कंपनी लिस्ट है शेयर मार्केट में, और उस बेचारे को ये बात पता ही नहीं है। वो टाइटन की घड़ी पहनता है, ठीक है, वो मारुति की कार चलाता है, वो टाटा की कार चलाता है, उसको पता ही नहीं है कि उस कंपनी के शेयर की लिस्टिंग शेयर मार्केट में है और उससे पैसा बनता है, और उसको वो बनाना आता नहीं है क्योंकि वो तो टाटा में जॉब करता है, उसको ये बातें पता ही नहीं है, किसी ने बताई नहीं है क्योंकि उसने पता करने की कोशिश कभी की भी नहीं है। क्लियर? तो शेयर मार्केट में पैसा लगता है। अब बात आती है शेयर मार्केट तो जो ज्यादा रिस्की होता है तो कैसे बनता है पैसा, ध्यान से समझो। यहां पर भी अगर हम म्यूचुअल फंड्स को देखें तो वो लोग पैसा लगाते हैं ना, वो कैसे लगाते हैं, वो लगाते हैं ऑप्शंस के अंदर। अब ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शन दो तरीके के होते हैं मेरे भाई। ऑप्शंस में हम बोल सकते हैं पहला तो कॉल, कॉल ऑप्शंस, दूसरा होता है पुट ऑप्शन। ठीक है, ये लीजिए। अब ये है क्या, ये क्या कॉल एंड पुट की बला क्या बोल दी मैंने, इसको क्या बोलते हैं, इसको बेसिकली सीई बोलते हैं, कॉल यूरोपियन, इसको पीई बोलते हैं, पुट यूरोपियन। अगर यहाँ पे बात की जाए तो ये काम कैसे करता है ध्यान से समझो। ये ना सबको पता है कि ऑप्शंस के अंदर नुकसान होता है, ये बताया जाता है जानबूझ के, लोगों को समझाया जाता है। लोग बड़ी पार्टी जो होती है ना, मोटी पार्टी होती है, बोलती है कि भाई ऑप्शन तो जान ले लेती है, ये कर लेती है, वो कर लेती है, बट एक्चुअल में जो बड़े बड़े म्यूचुअल फंड या फिर बैंक मैनेजमेंट जो करते हैं, बेसिकली बैंक्स को मैनेज करते हैं वो लोग, या फिर जो हेज फंड होता है, वो लोग या फिर और भी ऐसे इन्वेस्टर्स जो कि इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स होते हैं, वो केवल और केवल ऑप्शंस में काम करना क्यों पसंद करते हैं। आपको एक चीज़ बताता हूँ मैं, एक एग्जांपल के तौर पर एक क्लाइंट का, मेरे क्लाइंट है, उन्होंने आई थिंक कोई प्लॉट सेल किया वन सी आर का, उसमें से उन्होंने टेन लाख की कार ले ली, बचे उनके पास में कुछ पैसे, उसमें से कुछ खर्च कर दिए, तो सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ उनके पास बचे। वो सुबह सुबह टीवी देख रहे थे, सी एन बी सी वगैरह करके जो है, उनको देखते हुए वहां पे बोला गया कि बजाज फिनसर्व, ठीक है, कोई स्टॉक है, मुझे नाम भी प्रॉपर याद नहीं है, ये स्टॉक था उस पर्टिकुलर टाइम पर फिफ्टीन थाउजेंड पर स्टॉक, ठीक है। इन्होंने क्या किया, यहां पर बोला गया कि ये और भी ऊपर जा सकता है, बहुत ऊपर जा सकता है। तो इन बेचारों ने, इनकी गलती केवल इतनी थी, इनका जो डीमेट अकाउंट था ना वो भी आई थिंक एक हफ्ते पहले खुला था, तो कॉमन सी बात है उनको नॉलेज नाम की चीज़ जो थी ना वो बोल सकते हो जीरो, कुछ नॉलेज नहीं थी। इनके कारण इन्होंने अपने सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ क्या किए, पाँच सौ शेयर्स को पंद्रह हज़ार के हिसाब से बाय कर कर बैठ गए, ठीक है। अब बात आती है यार कि बाय कर कर बैठ गए, अब ये पंद्रह हज़ार का शेयर ग्यारह हज़ार और दस हज़ार तक होकर आया, वहां पर इन्हें अपना लॉस बुक करना पड़ा। आप समझ सकते हो कितना बड़ा लॉस हुआ, पता है क्यों? क्योंकि नॉलेज नहीं थी। अगर ये पैसा वो इन्वेस्ट करते कहीं ढंग की जगह और ऑप्शंस के अंदर करते, अब मैं बताऊंगा कैसे, ध्यान से देखना वीडियो को जो लास्ट तक देख रहा है ना, मैं आपको एक बात बताता हूँ, मेरी वीडियोस एजुकेशनल वीडियो है, कोई एंटरटेनमेंट वीडियो नहीं है। इन वीडियोस को ढंग से देखना, मैं क्या बातें बोलता हूँ, आई थिंक वो ज़्यादा मैटर करती है। यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा एनिमेटेड वीडियोस भी डाल सकता था, बट आई डोंट थिंक कि उनकी ज़रूरत है। आपको मैं बोलता क्या हूँ वो ज़्यादा मैटर करता है, कैसे करना है वो ज़्यादा मैटर करता है। क्लियर? सो यहाँ पे 75 लाख रुपीज इन बेचारों ने सीधा इक्विटी मार्केट में इन्वेस्ट कर दिया। मैं आपको बोलना चाहूँगा इक्विटी मार्केट के अंदर वो लोग इन्वेस्ट करते हैं जिनको नॉलेज नहीं होती। क्यों? इक्विटी मार्केट की बात की जाए, अगर मैं मान लो किसी स्टॉक की बात करूं एसबीआई की, 400 का वो स्टॉक है और मुझे यहाँ पे 100 स्टॉक खरीदने हैं, तो टोटल मुझे 40,000 रुपीज़ की इन्वेस्टमेंट यहाँ पे लगेगी ही लगेगी। और अगर मैं चाहता हूँ कि भाई इसके अंदर मेरे स्टॉक बड़े हों, मैं ज़्यादा क्वांटिटी में कर सकता हूँ, तो आपको पता होना चाहिए कि इक्विटी के बाद में फ्यूचर मार्केट आता है। इसमें आपको प्रॉफिट क्या है कि आप बाय करके भी चल सकते हो, आप यहाँ पे सेल करके भी चल सकते हो। क्लियर? सो उस पर्टिकुलर कंडीशन में मेरे पास एक अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि इक्विटी मार्केट में आप केवल ऊपर जाते हुए ही पैसा बना सकते हो, बट अगर हम फ्यूचर मार्केट में काम करेंगे तो वो ऊपर जाए या नीचे जाए आप तब भी पैसा बना सकते हो। क्लियर? अब तीसरी चीज जो मोटी पार्टीज जिनको बोलता हूं मैं, जो सच में मार्केट चलाती हैं, उन लोगों ने दिमाग चलाया कि यार अगर मार्केट साइडवेज हो जाती है तो हम पैसा कैसे कमाएंगे। हमारा एक हजार करोड़, ठीक है, एक हजार करोड़ मार्केट में लगा हुआ है, अगर उसने पूरे महीने मेहनत करके कुछ भी ना कमाया, मार्केट साइडवेज हो गई, तो उस कंडीशन में पैसा कैसे बनेगा। सो उन लोगों ने दिमाग लगाया यहाँ पे ऑप्शंस।
अब ये ऑप्शंस आ गए, ऑप्शंस के अंदर मैंने बताया सीई एंड पीई, ठीक है। चलो अब ये सबसे जरूरी बात आ जाती है। तो इक्विटी में काम वो लोग करते हैं जिनको नॉलेज नहीं होती, पहला पॉइंट। दूसरी चीज, फ्यूचर में काम करने का प्रॉफिट क्या है, बाय भी कर सकते हो, सेल भी कर सकते हो। ऑप्शंस की बात करें, आप तब भी पैसा कमा सकते हो जब मार्केट कहीं जाती नहीं है, और मार्केट 60% टाइम ना मेरे भाई मार्केट साइडवेज रहती है, तो उस कंडीशन में सबसे ज्यादा पैसा ऑप्शन सेलर बनाते हैं। कैसे समझो, आइए समझाता हूं। सबसे पहले बात आती है ऑप्शन सेलिंग कैसे होती है, ऑप्शन बाइंग कैसे होती है, कॉन्सेप्ट समझना ध्यान से, बहुत ईजीली। सबसे पहले मान लो मैंने बोला कि कोई स्टॉक हंड्रेड रुपीज़ का है, ठीक है, इसको पॉइंट में बोलते हैं बट फिर भी मैं रुपीज़ में एग्जांपल के तौर पे इजीली समझ जाओ इसलिए बोल रहा हूँ। यहाँ पे क्या हुआ, मैंने बोला कि अभी मंथ चल रहा है मान लो जनवरी, ठीक है, मैं कहता हूं कि फरवरी के एंड में, फरवरी के एंड तक ये स्टॉक जो है ऊपर जाएगा और 120 का हो जाना चाहिए, ठीक। सो मैंने क्या किया, मैंने स्टॉक को ना बाय करते हुए, क्योंकि स्टॉक को बाय करने का मतलब होगा कि जितने का वो स्टॉक है और मल्टीप्लाई कर दो जितने स्टॉक्स में बाय करना चाहता हूं, तो भाई उतने पैसे मुझे यहाँ पे चुकाने पड़ेंगे, बट मेरे पास इतने पैसे हैं नहीं और मैं देना भी नहीं चाहता, क्लियर सी बात है। सो मैंने क्या किया, मैंने ऑप्शंस को देखा। ऑप्शंस में होता क्या है, ऑप्शन ऑप्शंस में एक चीज होती है जिसको बोलते हैं प्रीमियम। अब प्रीमियम की बात करें तो इसमें इंट्रेंसिक वैल्यू होती है प्लस इसमें टाइम वैल्यू काउंट होती है, ठीक है। अब इन दोनों को समझो, इंट्रेंसिक वैल्यू जो सच में उसकी वैल्यू होनी चाहिए और टाइम वैल्यू जो अभी हमारे पास समय है उसके अंदर जो वैल्यू काउंट हुई उसकी बात की जा रही है। तो मैंने बोला कि हंड्रेड रुपीज की चीज की जो कॉल है सीई, क्योंकि ऊपर जाएगा तब कॉल की वैल्यू बढ़ती है, और अगर हम पुट को बाय करेंगे तो नीचे जाएगा तो पुट की वैल्यू बढ़ेगी। ये मतलब ऊपर नीचे का गेम होता है, ऊपर की तरफ कॉल जाती है, नीचे की तरफ पुट जाती है, क्लियर। अब बात आती है मैंने क्या किया, मैंने हंड्रेड रुपीज़ की कॉल को देखा, भाई उसका प्राइस कितना चल रहा है, तो मैंने नोटिस किया कि वहां पे उसका प्राइस है टेन पॉइंट्स। अब टेन पॉइंट के हिसाब से अगर मैं देखूं तो उसका लॉट कितने का है, मान लो हंड्रेड का लॉट है, तो मुझे टोटल यहाँ पे कितने पैसे पे करने पड़े, केवल थाउजेंड। तो मैंने हंड्रेड की सीई को बाय किया केवल और केवल कितने में, थाउजेंड रुपीज में। अब मैक्सिमम क्या हो सकता है, अब तीन कंडीशन बनेगी, ध्यान से समझना। पहली चीज होगी कि ये हंड्रेड रुपीज का स्टॉक हंड्रेड रुपीज पे ही टिका रहे पूरा मंथ, जिसको हम साइडवेज बोलते हैं। दूसरी चीज, ये नीचे की तरफ गिर जाए, नीचे की तरफ गिरेगा तो मेरा मैक्स लॉस जो है वो कितना हो सकता है, जो मैंने प्रीमियम पे किया है वो है केवल थाउजेंड रुपीज, तो इतने का मैक्सिमम लॉस हो सकता है। अब तीसरी कंडीशन, अगर ये ऊपर की तरफ भागना चालू कर देता है तो जनवरी फरवरी के अंत में जब इसकी एक्सपायरी होती है, तो अगर मान लो ये सौ रुपए की चीज एक सौ पचास की हो गई, सो अब मेरा प्राइस कितना हो जाएगा, जितना ऊपर वो गया उस पर्टिकुलर प्रीमियम से, कितना हंड्रेड से हंड्रेड एंड फिफ्टी गया तो फिफ्टी पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे आया, क्योंकि हमने टेन पॉइंट का प्रॉफिट, टेन पॉइंट तो हमने पे किए थे तो उसको हम घटा देंगे, तो टोटल हमें यहाँ पे फोर्टी पॉइंट्स का प्रॉफिट देखने के लिए मिलने वाला है अगर हम ऑप्शन को बाय करते हैं। बट यहाँ पे प्रॉब्लम आती है तब जब मार्केट साइडवेज हो जाए तो भी आप नुकसान में, मार्केट अगर नीचे गिर जाए तो भी आप नुकसान में। मार्केट का मतलब पर्टिकुलर स्टॉक की बात हो रही है। प्लस अगर वो 110 रुपीस पे आके बंद हो जाता है तो आपने 10 पॉइंट की तो प्रीमियम खरीदी थी ना, तो वो आपको कोई फायदा नहीं पहुंचाने वाली, आपको वहां पे जीरो लॉस होने वाला है और जीरो प्रॉफिट होने वाला है, क्योंकि वो 110 पे जाके बंद हुआ और 10 पॉइंट आपने ऑलरेडी पे किए थे, तो आपकी प्रीमियम की वैल्यू कितनी होने वाली है, 10 पॉइंट्स की। सो इस तरीके से ऑप्शन बाइंग की जाती है। अब बात आती है इसमें नुकसान क्या होता है, समझो। नुकसान ये है कि मार्केट अगर साइडवेज है तब भी आपको लॉसेज होंगे। लॉसेज कितने हो सकते हैं जो आपने सीई को बाय किया है, कितना, थाउजेंड रुपीज पे जो बाय किया है प्रीमियम को, आपको पहला लॉस हो सकता है उस थाउजेंड रुपीज का अगर मार्केट साइडवेज हो जाती है। दूसरा लॉस हो सकता है कि अगर वो नीचे गिर जाए, क्योंकि नीचे भी गिर सकती है, तो सेकंड कंडीशन बनेगी कि आपको तब भी लॉस हो, हजार रुपए गए। तीसरी कंडीशन, अगर वो hundred and ten, hundred point है ना, 110 के नीचे रहता है यहाँ पे कहीं पे, तो भी तीसरी कंडीशन में आपको नुकसान ही होने वाला है। क्यों? अगर वो 110 से नीचे रहा तो आपको कुछ भी प्रॉफिट भी नहीं हुआ, आपका प्रीमियम भी जीरो ही होने वाला है उस पर्टिकुलर कंडीशन में। क्लियर? और अगर वो यहां से बहुत ऊपर भी चला जाता है तो भी आपको जो प्रॉफिट होगा वो काफी बड़ा हो सकता है। फोर्थ कंडीशन में प्रॉफिट काफी बड़ा होता है। बट एक बात ध्यान रखो, प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी ना बहुत ही कम होती है कि आपको प्रॉफिट हो। ठीक है, तो ये बात हुई ऑप्शन बाइंग के अंदर। अब हम देखेंगे इसके अपोजिट, जो कि म्यूचुअल फंड्स या बड़े-बड़े बैंक इन्वेस्टमेंट जो करते हैं वो लोग इस चीज़ को फॉलो करते हैं। मार्केट में एक ही ऐसी जगह है जहां पर आपको पहले ही पता लग जाए कि मुझे लॉसेस कितने होंगे और मुझे प्रॉफिट्स कितने होंगे। लोग शेयर मार्केट को जुआ बोलते हैं, पता है क्यों? क्योंकि वो बेवकूफ़ हैं। सच बात यह है, शेयर मार्केट जुआ उन लोगों के लिए है जिनको वो चीज़ करनी नहीं आती। मैं हमेशा बोलता हूँ जुआ हर वो चीज़ है जो आपको करनी नहीं आती। अगर मैं आपको बोलूँ कि भाई प्लेन उड़ाओ तो आप सबको मरवाना तय है। अगर किसी पायलट को बोला जाए प्लेन उड़ाओ तो उसके लिए वो रोज का काम है। तो प्रोफेशनल बनो, उसके बाद पता करो कि वो सच में वो काम की चीज़ है या फिर वो नुकसान वाली चीज़ है। तो प्रॉफिट एंड लॉस जहां पे पहले ही पता लग जाए उस चीज़ को बोला जाता है ऑप्शंस। और ऑप्शंस के अंदर भी क्या, ऑप्शन सेलिंग कैसे होती है, क्या कॉन्सेप्ट है, ध्यान से समझो। यहाँ पे सबसे पहली बात मैंने क्या की कि प्रॉफिट एंड लॉस पहले ही पता लग जाता है। मान लो मैंने कोई 100 पॉइंट्स का एक स्टॉक है, उसको मैंने यहाँ पे से देखा और उसको बाय किया, उसके प्रीमियम को, सीई को बाय किया जिसका प्रीमियम का प्राइस था। अब बाय किया कितने पर, 1000 पे, मान लो 1000 रुपीज़ उसकी प्रीमियम बैठी, मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट आ सकता था। बट अगर मैं कहूँ ऑप्शन सेलिंग करने के लिए, तो ऑप्शन सेलिंग में आप क्या करोगे, मान लो कोई 100 रुपीज़ का प्रोडक्ट है, आपको लग रहा है कि भाई 110 से ऊपर नहीं जा सकता। पहले तो अपना क्लियर कॉन्सेप्ट कर लो कि या तो ये नीचे गिरेगा। ये कैसे पता करते हैं आप, इजीली लाइक मूविंग एवरेज लगाकर देख सकते हो। एक सेकेंड, आप क्या करोगे, आप इजीली क्या करोगे, 200 डेज मूविंग एवरेज को वन डे के टाइम फ्रेम पर लगाकर आइडेंटिफाई करो कि ये अप ट्रेंड है या डाउन ट्रेंड है, उस हिसाब से मंथली बेसिस पे पोजीशन बना के बैठ जाओ, क्योंकि यहाँ पर आपको प्रॉफिट है कि आपको लॉसेस भी पहले से ही पता है और आपको प्रॉफिट्स भी पहले से ही पता है, तो इसको आप गैम्बलिंग नहीं बोल सकते जहां पे हमें ऑलरेडी पता है कि क्या हो सकता है। क्लियर? सो मैंने बोला कि 110 से ऊपर नहीं जाना चाहिए भाई, पर्टिकुलर एक्स वाई जेड जो स्टॉक है वो इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो मैंने क्या किया, 110 की, एक सेकेंड, मैंने 110 की जो कॉल है, ठीक है, उसको मैं यहाँ पे शॉर्ट करने की बात करता हूँ। तो हम शॉर्ट करेंगे किसको, 110 की सीई को। तो शॉर्ट प्राइस मान लो 110 का प्राइस कितना चल रहा है, मान लो चल रहा है 10 पॉइंट्स का, ठीक। अब क्या होगा 10 पॉइंट्स का, अब मैं कहता हूं कि भाई इसको मैंने सेल किया है तो मेरा जो मैक्सिमम प्रीमियम का प्रॉफिट हो सकता है वो 10 पॉइंट्स का हो सकता है। बट अगर ये 100 से 150 चला गया इसका प्राइस, तो भाई मेरा तो नुकसान हो जाएगा। जो चीज़ मैंने 10 रुपए की बेची है मुझे वो वापस खरीद के देनी भी तो है ना, कॉमन सी बात है। तो उस पर्टिकुलर टाइम पर मुझे बड़ा नुकसान हो सकता है। तो इसको बचने के लिए आप सिंपल सी हेज पोजिशन डाल दो कि 115 का जो सीई है ये तो हमने शॉर्ट किया, तो शॉर्ट की जगह आप क्या करो, आप बाय कर लो किसको, 115 को, सीई को, जिसका प्रीमियम प्राइस, प्राइस कम होगा। क्यों? पास की जो प्रीमियम होती है ना उसका हाई होता है और जितना दूर जाते रहते हो उस पर्टिकुलर प्राइस से उसका कम होता रहता है। मान लो इसका प्राइस 10 पॉइंट था तो उसका प्राइस 5 पॉइंट मान लो होगा। क्लियर? सो अब क्या हुआ, आपने यहाँ पे इसको हेज कर दिया। अब तीन कंडीशन बन सकती है। पहली कंडीशन, मार्केट वहीं पड़ी रहे, मार्केट साइडवेज चलती रहे, तो आपको होने वाला क्या है, आपने जो शॉर्ट किया था उसका प्रीमियम जीरो बनना है अगर वो इन द मनी काउंट नहीं हुई तो 10 पॉइंट्स में से माइनस फाइव पॉइंट करो तो 5 पॉइंट्स का आपको फाइनल प्रॉफिट होगा, क्योंकि दोनों की दोनों प्रीमियम को जीरो बनना तय है अगर ये 110 के ऊपर नहीं गई तो। क्लियर? दूसरी कंडीशन हो सकती है कि मार्केट नीचे गिर जाए, उस कंडीशन में तो ये और भी ज़्यादा फास्ट वे में नीचे की तरफ गिरेंगी और दोनों प्रीमियम जीरो बन जाएंगी, तो वहां पर भी आप जीत जाओगे। तो पहली कंडीशन तो आपकी ये हो गई जीतने की कि भाई मार्केट साइडवेज है, तो फर्स्ट कंडीशन साइडवेज। दूसरी कंडीशन कह सकते हो कि डाउन चली जाए। अब तीसरी कंडीशन की बात करें कि प्राइस जो है 110 तक चला जाए, कि 110 को टच करे, तो इन तीनों कंडीशंस में आप जीतने के चांसेस कितने हुए, ध्यान से देखो। मार्केट यहां तक गई, यहां जाके रुक जाती है तो भी जीत गए, यहां से साइडवेज रहती है तो भी जीत गए, ये गिर गई तो भी जीत गए। अब नुकसान की बात करें, आपको हो गया नुकसान कितना हो सकता है, अगर ये 110 की बजाय या 100 से 130 भी चला जाए ना, तो भी आपको जो लॉसेज हैं वो लिमिटेड ही होने वाले हैं, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम की बात नहीं है। लॉसेज कितने होंगे, बीच का जो गैप है, कॉमन सी बात है, वो माइनस, मान लो 10 पॉइंट यहाँ पे 5 पॉइंट का बात हो रही है, वो माइनस करेंगे जितना प्रीमियम हमें मिलने वाला था टाइम वैल्यू के साथ में, तो वो हमारा मैक्सिमम गैप बोल सकते हो जो हमें वहां पे लॉसेज दिखा सकता है। सो, इस कारण हमेशा बोला जाता है कि ऑप्शन सेलर के जीतने के चांसेस होते हैं 66%, क्योंकि उसको मार्केट साइडवेज हो जाए तो भी वो जीत जाएगा, मार्केट गिर जाए तो भी वो जीत जाएगा, और मार्केट एक पर्टिकुलर लेवल तक जाती है तो भी वो जीत जाएगा। और अगर मार्केट ऊपर भी भाग जाती है तो भी उसको लॉस होने के जो कह सकते हो पैरामीटर्स हैं वो उसको ऑलरेडी पता है कि मुझे इतने का लॉस हो सकता है और इतने का मुझे प्रॉफिट काउंट हो सकता है। क्लियर? सो ये है कारण ऑप्शन सेलिंग करने का। अब बेचारा जो ऑप्शन बायर होता है उसके जीतने के चांसेस होते हैं 33% कि कोई खतरनाक मूवमेंट आ जाए अचानक से तो उसको प्रॉफिट हो जाए, उसकी जो प्रीमियम दस रुपए की थी वो अचानक से सौ रुपए की हो जाती है, कोई बहुत बड़ी मूवमेंट आ जाती है, भगवान भरोसे। सो अगर आप भगवान भरोसे चलना चाहते हो तो ऑप्शन बायर बनो। ऑप्शन बाइंग में दिक्कत पता है कहां पर है? आपको ऑप्शन बाइंग में पैसा नहीं देना पड़ता ज्यादा। यहाँ पे क्या है, प्रीमियम होती है, उसका मल्टीप्लिकेशन होता है, इंसान कहता है बस इतना ही तो नुकसान होगा। अरे भाई ऑप्शन सेलिंग में भी तो तुझको पहले ही पता लग जाता है कि कितना नुकसान और कितना प्रॉफिट होगा। क्लियर? सो ये है असली कॉन्सेप्ट। जो लोग सच में रेगुलर वे में प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, पेंशन क्रिएट करना चाहते हैं, वो लोग केवल एक ही चीज को समझें और सीखें जिसको ऑप्शन सेलिंग बोलते हैं। मार्केट में मार्केट ऊपर जाए तो भी ऑप्शन सेलर पैसा बनाएगा, नीचे जाए तब भी पैसा कमाएगा, मार्केट साइडवेज हो जाए तब भी पैसा कमाएगा। तो केवल और केवल एक यही स्किल्स है जिसको अगर आप केवल सीख जाते हो कि कैसे कौन सी पोजीशन को बनाना है और कौन सी पोजीशन को निकाल देना है, देन डेफिनेटली आप अपनी पेंशन क्रिएट कर सकते हो। कुछ लोगों को दिक्कत होगी, क्या दिक्कत होगी यार, हम तो वेले हो जाएंगे, क्या करेंगे हम, किसी को क्या बताएंगे। देखो आपको क्या करना है, आपको पैसा कमाना है, ठीक है। पहला कॉन्सेप्ट कि मुझे करना क्या है, पहली चीज क्लियर हो गई। दूसरी चीज, पैसे को काम पे लगाना है। अब पैसे को काम पे लगाने के लिए आपको मैंने बताया ज्यादा चीजें करने की जरूरत नहीं है कि आप बार-बार नए-नए प्रोडक्ट ले रहे हो, नई-नई चीजें कर रहे हो। देखो सौ जगह पर धक्के खाने से अच्छा है एक जगह पर मेहनत करो, प्रॉपर उसकी स्ट्रैटेजी समझो, सब कुछ करने के बाद में वहां पे काम करो, क्योंकि ये चीजें कभी बंद नहीं होने वाली। आप थे तब भी है, आप नहीं होंगे तब भी है, पहले भी थी। क्लियर? सो इस बात को समझना जरूरी है, पैसे से काम कैसे करवाना है, बस इतनी बात समझो। अगर आपके पास में मान लो टेन लाख रुपीस हैं, आप ऑप्शन सेलिंग करते हो तो ऑप्शन सेलिंग में आप इजीली यहाँ पे कह सकते हो कि महीने का फाइव टू टेन परसेंट तक निकाल सकते हो। ये मेरे भाई कम नहीं होता, ठीक है। दस लाख पे अगर आप पचास हज़ार की बात करो तो एक इंसान की जॉब बैठती है जो दिल्ली में रहकर करता है, और पूरे दिन बैंड बजती है उसकी, सुबह आठ बजे से लेकर शाम के नौ बजे तक की वो बेचारा भागता रहता है, भागता रहता है। फाइनल प्रोडक्ट क्या होता है? मनी। और उसको वो क्या करता है फिर, उसको वो बेचारा बैंक में रखता है कि भाई बेटा मैंने तुझे कमाया, अब तो बैंक में आराम कर। गांधी जी भी बोलते होंगे यार तुमने इतनी मेहनत करके मुझे कमाया, मुझे भी तो काम करने दो, मुझे भी तो तुम्हारी तरफ से मेहनत करने दो ना। एक्चुअल में आप देखोगे जो बड़ी-बड़ी कंपनीज होती हैं, अमेजॉन की बात करें, ये कंपनी टैक्सेस ना बिल्कुल ना के बराबर देती है। पता है क्यों? जो इनको प्रॉफिट होता है उस पैसे को लगा देते हैं नए बिजनेस के अंदर, चल बेटा काम पे लग। अब वो उस बिजनेस से जो प्रॉफिट हुआ उसको भी ऐड कर लेंगे अब अगली बार के बिजनेस में, प्रॉफिट में। अब ये दोनों जो प्रॉफिट हुए इससे तीसरा बिजनेस खड़ा कर दिया। तो अमेजॉन कभी टैक्स पे ही नहीं करता है। अगर आप अमेजॉन की हिस्ट्री को देखोगे ना तो ना के बराबर टैक्सेस पे करता है अमेजॉन। रीजन, वो अपने बिजनेस को ग्रो करने में लगा रहता है, वो ग्रो करता रहता है, करता रहता है। क्यों? बिकॉज they know कि how to work with money.
उनको पता है कि पैसा उनसे ज़्यादा अच्छे तरीके से काम कर सकता है। और आम जनता बेचारी बनी रहती है बेवकूफ़। क्यों? वो तो सोचती है यार हम पैसा कमाएंगे, पैसा कमाएंगे। भाई कितना कमाओगे? अगर तुम पैसे को कमाना चाहते हो तो पैसे को काम पे लगाना पहले सीखो। ये चीज़ यार किसी भी जगह पे सिखाई नहीं जाती। प्रॉब्लम ये है, जब मैं ये चीज़ें सोचता हूँ ना, गुस्सा आ जाता है कि यार ये चीज़ें मुझे पहले क्यों नहीं बताई गई जब मैं 15, 16, 18 ईयर का था। I think अभी तो मैं कई करोड़ का मालिक होता यार अभी तक के, अगर मुझे फाइनेंशियल एजुकेशन के बारे में फोकस कराया जाता, ना कि, कि क्या होता है पीसीएम, क्या होती है लाइक फालतू की चीज़ें लाइक इंजीनियरिंग ड्राइंग, जिसके बारे में आज तक मुझे कभी यूजेबल कभी लगा ही नहीं, कभी कुछ किया ही नहीं। क्लियर? सो ये बहुत ज़रूरी बात है। इसी के साथ में आप दूसरी कंपनीज को देख सकते हो जो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाती हैं और कमाने के बाद में करती क्या है, बिजनेस को केवल ग्रो करती रहती हैं। एक कंपनी दूसरी कंपनी को खड़ी कर देती है, प्रॉफिट बनाते रहते हैं, प्रॉफिट बनाते रहते हैं। वो कभी भी खुद मेहनत करने पे फोकस नहीं करते। उनका कहना है कि पहले मुझे अपना पैसा कमाना है, उसमें जितनी मेहनत लगनी है करो, उसके बाद उस पैसे को काम पे कैसे लगाना है उस चीज़ को समझो। अभी अगर मैं अपनी लाइफ के बारे में बताऊं ना, मुझे ना काफ़ी सारी चीज़ें, अभी मैं बहुत सारी चीज़ें करने की कोशिश कर रहा हूँ, मुझे पता है कि मैं क्या कर सकता हूँ, बिकॉज अपनी कैपेबिलिटीज़ को जानना भी एक बहुत ही ज़रूरी काम हो जाता है। अभी की बात की जाए तो पैसे से काम कराना, लाइक मनी की बात करें तो कैसे किया जा सकता है। देखो वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, I know, but मुद्दा है कि आपको ये बात समझ में आए कि प्रॉफिट कमाने के लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है मेरे भाई। आपको पैसे से काम कैसे कराना है वो सीखना ज़रूरी है। इसको बैंक में मत बंद करो, इसको ये मत कहो कि तू अब बैठ तिजोरी के अंदर, ठीक है, कैश में करा के तिजोरी में गड़ाना, ये कोई प्रॉफिटेबल काम नहीं है। आज के समय में पैसे से पैसा कमाना जो सीख जाता है वो ज़्यादा मेहनत नहीं करता। और मैं खुद को कामचोर बोलता हूँ, सच बता रहा हूँ, मेरे घर में खुद फील होता है कि यार ये बंदा जीना चढ़ता है, अपने रूम में जाता है और आराम से नीचे उतर जाता है, कहीं जाता ही नहीं है, ये कुछ करता ही नहीं है। मेरे मोहल्ले वालों को भी ये प्रॉब्लम है कि यार ये कुछ करता ही नहीं है। और कॉन्सेप्ट सिंपल सा है मेरे भाई, कॉन्सेप्ट ये है कि अपने पैसे को काम करवाना है। आज पैसा काम करेगा। मान लो मैं मेहनत कर रहा हूँ, मैंने लाइक 2 साल 3 साल मेहनत की, मैंने 2 या 4 CR के आसपास की अर्निंग की। मैं कहता हूँ 4 CR के अकाउंट पे ना अगर मैं बात करूँ तो करेंसी के अंदर मैं आराम से महीने के कह सकते हो 10 लाख प्लस निकालने वाला हूँ। और ये फ्यूचर मुझे साफ दिखाई दे रहा है। रीज़न पता है क्यों? क्योंकि जब छोटे टेस्टिंग मोड में, लाइक जब हमारे पास ज़्यादा चीज़ें ना हो प्रॉब्लम होने के लिए, टेस्टिंग मोड में सब टेस्ट कर लो कि क्या स्ट्रैटेजीज वर्क करती हैं, कैसे हमें काम करना है, कैसे मैं अकाउंट हैंडलिंग को मैनेज करने वाला हूँ, कैसे मेरे सॉफ्टवेयर्स होने वाले हैं, कैसे मैं क्लासेस लेने वाला हूँ, कैसे मैं ट्रेड डालने वाला हूँ, क्या मेरी ट्रेड कॉन्सेप्ट होंगे। इन सब चीज़ों को ना तब मेहनत करो जब आप 10 लॉट, 20 लॉट, 30 लॉट में काम कर रहे हैं, ठीक है। ये करने के बाद में एक्सपीरियंस गेन होगा, एक्सपीरियंस गेन होने पर जिस दिन बड़ा फंड हाथ में आएगा, ये चीज़ आने के बाद में आपको क्या लगता है मैं यूट्यूब पे बैठ के वीडियो बनाऊंगा, देखो मेरा 4 CR के फंड पे मैंने 10 लाख, जी नहीं, असली गेम जो ट्रेडिंग में प्ले करते हैं ना लोग, वो सामने भी नहीं आते हैं, रियलिटी है। मैं बताया ना, पहले मैंने बताया था कि महीने में कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूँ, मुंबई से हैं, तीस दिन में से केवल और केवल चार दिन काम करते हैं, छब्बीस दिन आराम करते हैं। अभी भी मैसेज करूंगा ना तो वो बंदा कहीं गोवा में पड़ा होगा, हो सकता है वो मलेशिया पड़ा हो। ऐसी कंडीशन है लोगों की, और लोग ऐसी लाइफ जी रहे हैं मेरे भाई, लोग ऐसी लाइफ जी रहे हैं। पता है वो कैसे जी पा रहे हैं? बिकॉज they know कि पैसे से काम कैसे करवाना है। अब आप अपने गांव में रहकर अगर ये चीज़ सीख सकते हो, क्या दिक्कत है? आप अगर शहर में रहकर सीख सकते हो, क्या दिक्कत है? बट अगर आपकी मेंटलिटी बन चुकी है, नहीं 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 भाई सुबह आठ बजे उठूंगा, फील होना चाहिए, मतलब हमें फील होना चाहिए। जब तक पसीने में कपड़े गीले ना हो ना, तब तक फील नहीं आता कि हमने मेहनत की है। क्लियर? तो सुबह आठ बजे हम निकलेंगे, दस बजे हम अपने ऑफिस पहुंचेंगे, दस बजे के बाद में फिर दोपहर में डिनर करेंगे, जैसे कॉलेज में होता था ना, स्कूल में बच्चे डिनर करते हैं दो बजे, चलो खाना खा लो, टिफिन लाए थे हम घर से। मैं वो लाइफ नहीं चाहता मेरे भाई, मैं नहीं चाहता वैसी लाइफ। तो कॉमन सी बात है, जो चाहते हैं चाहो। अब बात आती है शाम को पाँच बजे छुट्टी करके आते हैं, फिर दो घंटे घर आते हैं सेवन पी एम पे, सात से नौ तक के फिर सीरियल देखेंगे अपनी फैमिली के साथ बैठकर, ठीक है। देन घूमने जाएंगे या जो भी, फिर रात के दस बजे से सुबह चार बजे पाँच बजे तक के फिर वही प्रोग्राम गेम, अपना आराम से सोना है, फिर उसके बाद में उठना है, फिर वही कंटिन्यू साइकिल चल रही है यार। ये ये कंटिन्यू साइकिल चल रही है और ये साइकिल कभी भी अब बंद नहीं होने वाली, क्योंकि उसने अपने आप को एक जोन में डाल दिया जिसको बोलते हैं कंफर्ट जोन, ठीक है। अब आपको कंफर्ट हो चुका है कि सुबह उठना, शाम तक काम करना, ये मेरी लाइफ है। और जबकि एक और लाइफ जी जाती है जो लोग जी रहे हैं, जो सामने दिखाते नहीं यार, वो हाइड होके रहते हैं, बिकॉज उनको ज़रूरत ही नहीं है, बिकॉज उनको पता है कि हमारे लिए एक एम्प्लॉय काम कर रहा है, वो एम्प्लॉय है पैसा। क्लियर? सो इस तरीके से शेयर मार्केट से ऑप्शन सेलिंग के थ्रू भी पेंशन बनाई जा सकती है। आप कहेंगे कि भाई हमें कितनी बनानी चाहिए? देखो स्टार्टिंग आप कर रहे हो तो आप चाहे दो लॉट से काम करो, आप चाहे तीन लॉट से काम करो, मुद्दा है प्रोसेस। पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है अगर आप नए नए हो। और शेयर मार्केट मिनिमम यार दो से तीन साल मांगती मांगती है। अगर आप यहाँ पे लॉन्ग टर्म अपनी साइकोलॉजी को डेवलप करना चाहते हो। अभी मेरे घर में कभी भी कोई जॉब नहीं करने वाला, क्लियर? अभी मेरे घर में कभी भी जॉब नहीं होगी। और दूसरी बात यह है, कभी भी मुझे नहीं लगता कि मैं कोट पैंट टाई पहनकर जॉब पे जाने वाला हूँ। वो सपना अब हमेशा के लिए सपना ही होने वाला है, आई थिंक, ठीक है। बिकॉज ट्रेडिंग करनी है, वो ट्रेडिंग जो है केवल साइकोलॉजिकल गेम है, आप उसको आराम से विदाउट एनी प्रॉब्लम कर सकते हो अगर आपको लॉजिक पता लग चुके हैं कि यार ये चीज़ें काम करती हैं और क्या क्या चीज़ें करती हैं, वो पहले ही बता दिया। मैं कभी भी ऑप्शन बाइंग किसी को नहीं कराता, मैं सीधा बोल देता हूँ ऑप्शन बाइंग करने वाले को कि भाई कैसे प्रॉफिट कैसे आ रहा है। जब वहाँ पे मैथ कहता है कि थर्टी थ्री परसेंट चांस है कि आप जीतोगे और आप कह रहे हो कि मैं जीत रहा हूँ, तो मुझे कैसे, मतलब स्ट्रैटेजी क्या है, वो स्ट्रैटेजी कभी कोई किसी के साथ शेयर ऐसे करता नहीं, तो कोई दिक्कत नहीं, अपना एंजॉय करो। बट एक्चुअल में सेफ वे है ऑप्शन सेलिंग, सेफ वे है करेंसी।
अगर यहाँ पे बात की जाए, उससे भी ज़्यादा सेफ अगर बोला जाए तो ऑप्शन सेलिंग में हेज पोजीशन करके डाल दो और भूल जाओ। जैसे कि आप कहोगे कि भाई ऑप्शंस में काम कैसे कर सकते हैं करेंसी के अंदर भी, तो देखो कॉमन सी बात है, यहाँ पे देखो मैंने एनएसई की वेबसाइट ओपन की, यहाँ पे ऑल वेबसाइट है, यहाँ पे आपको लाइव मार्केट में क्लिक करके आना है। आने के बाद में यहाँ पे आपको करेंसी डेरिवेटिव पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप नोटिस करोगे तो करेंसी के अंदर आपको कुछ चीज़ों के बारे में, लाइक usdinr की बात करें तो केवल एक ही के अंदर आपको काम करना है, बाकी चीज़ों के चक्कर में नहीं पड़ना। सो आप यहाँ पे देखोगे तो आपको एक अच्छा खासा लाइक यहाँ पे सितंबर, अक्टूबर, 27 अक्टूबर, ये इसका मेन प्रीमियम का एक्सपायरी है। सो यहाँ पे आप देखोगे तो आपको एक अच्छी खासी वॉल्यूम, यहाँ पे आपको अच्छी खासी वॉल्यूम भी मिलेगी। आपको काम करना है तो आप प्रॉपर वे में कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपकी क्वांटिटी कितनी है, आप कितने नंबर ऑफ लॉट्स के अंदर काम कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्स्ट्रा मनी है, आपके पास में 10 लाख 20 लाख रुपीज़ है, तो भाई आप यहाँ पे एक ईजी वे में मनी अर्न कर सकते हो, कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। आप यहाँ पे बड़े लॉट्स में काम कर सकते हो, लॉट क्वांटिटी कम नहीं है, वॉल्यूम कम नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हो इतनी वॉल्यूम है कि आपकी दाल गल जाए। कॉमन सी बात है, हमें अपने बारे में सोचना है। लोग क्या कर रहे हैं, गलती ये है भाई इसमें तो वॉल्यूम कम है। अरे भाई तुम्हें अपने 10 लॉट, 100 लॉट, 1000 लॉट, ज़्यादा ज़्यादा इतनी तो ऑर्डर डालोगे ना, इतनी वॉल्यूम है ना, काम चल जाए, बात खत्म। आपको अपने से मतलब है या सबसे मतलब है? पहली पहला पॉइंट तो ये आ जाता है। तो हमेशा ध्यान रखो, आपको अपने पैसे को ग्रो करना है तो पैसे से काम कराने पे फोकस करना है। मेरे अकाउंट के अंदर मैं ज़्यादा पैसा रखता नहीं हूँ, रीज़न है उसके पीछे, वो कहाँ कहाँ इन्वेस्ट, कहाँ कहाँ लगा रहता है, वो चीज़ मैं बताना भी नहीं चाहता। रीज़न सिंपल सा है, क्योंकि आपको मैंने बताया था लास्ट वीडियो में forex trading, मेरा मेन फोकस है इस जगह पर। मुझे पता है कि मेरा फ्यूचर इस जगह पर ज़्यादा ग्रो कर सकता है, मुझे पता है कि ये चीज़ करना मेरे लिए आसान है, ये कभी बंद नहीं होगा। मैं वो काम करना प्रेफर करूंगा जो कभी बंद ना हो। मैं वो काम करना प्रेफर करूंगा जिसके अंदर मैं लॉन्ग टर्म प्रॉफिट गेन कर पाऊँ। मैं वो काम करना प्रेफर करूंगा जिसमें मेरे होने ना होने से कोई फ़र्क ना पड़े। अगर मेरी स्ट्रैटेजी जो मैंने बैक टेस्ट की है अपनी मेहनत से 2 साल 3 साल, मुझे पता है कि ये ऐसा होता है। ट्रेंड पता लगाना, लाइक न्यूज़ कैसे आती है, किस न्यूज़ को कैसे एनालाइज करना है, तो मैं इस चीज़ में मुझे पता है कि मैं 4-5 साल में इतना एक्सपर्ट बन जाऊंगा कि अगर मैं 100 ट्रेड कर रहा हूं तो 100 ट्रेड में 70 से 80 ट्रेड मेरी प्रॉफिटेबल जाने वाली है। तो मेरे भाई इस जगह पे मैं ज़्यादा फोकस करूंगा, क्योंकि ना तो ये कभी बंद होगी, ना यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसा लगता है, लीवरेज की पावर यहाँ पे यूज़ होती है। आप यहाँ नहीं तो इंडिया से बाहर जाओ, वहाँ पे जाके कंपनी रजिस्टर्ड करो, वो काम भी किया जा सकता है। बट वो कब होगा? पैसा, पैसा, कॉमन सी बात है। 2-3 करोड़ से यहाँ पे स्टार्टिंग होना इतना अच्छा अमाउंट बन सकता है कि क्या इंडिया में बिजनेस होंगे, क्या लोग काम करेंगे, कॉमन सी बात है। सो आपको ग्रोथ चाहिए ना, तो ग्रोथ के लिए अपने पैसे को काम पे लगाना सीखना ज़रूरी है। आप नीचे कमेंट करके बताना कि अगर आप चाहो तो यहाँ पर मैं फाइनेंशियल एजुकेशन रिलेटेड जो बुक्स पढ़ता हूँ उनके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकता हूँ, क्या चीज़ें होती हैं, कौन कौन सी स्ट्रैटेजीज होती हैं। देखो ट्रेडिंग में सबसे ज़रूरी पता है क्या है, ट्रेडिंग साइकोलॉजी, असली चीज़ वही है और कुछ भी नहीं है। क्लियर? हर इंसान एक चीज़ को दो तरीके से देखता है, ठीक है, कि कैसे करना है क्या नहीं करना है। सो ये स्ट्रैटेजी का गेम है, ये पूरा का पूरा आपका ट्रेडिंग माइंडसेट का गेम है कि आप कैसे सोचते हो। ठीक, मेरे पास बहुत सारे क्लाइंट ऐसे आते हैं जो थोड़े से लालची होते हैं एंड I know कि वो थोड़े लालची हैं। तो भाई आपको ध्यान देना है कि लालच से बचकर आपको मनी मैनेजमेंट इसको कैसे काम पे लगाना है। सबसे बेस्ट एम्प्लॉय आपके लिए जो हो सकता है वो ये है। इसके अलावा दुनिया में कोई आपके लिए इससे ज़्यादा शिद्दत से काम नहीं करने वाला। इस बात को आप आज समझ जाओगे तो अच्छा रहेगा, आप इस बात को पाँच साल बाद दस साल बाद समझोगे तो भी अच्छा रहेगा। यार समझना आना चाहिए, समझ रहे हो? सो आपको भी ये चीज़ समझनी है कि मनी मैनेजमेंट के साथ पेंशन क्रिएट करने का केवल और केवल एक ही रास्ता है जिसको ऑप्शन सेलिंग बोलते हैं, और इसको आप करेंसी में भी कर सकते हो इंडिया में रहते हुए हंड्रेड परसेंट लीगल वे में। और अगर आपका अभी तक के फोरेक्स अकाउंट जो currency trading अकाउंट है इंडिया में नहीं खुला, तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी है, आप वहां पे जाके अगर ओपन करते हो तो आपको पर्सनल ग्रुप में डाल दिया जाएगा। आपको नीचे एक फॉर्म दिया गया है जिसको आप फिल करेंगे तो हमारी सपोर्ट टीम आपको कॉन्टैक्ट करेगी एंड जो भी क्वेश्चंस होंगे आपसे वन बाय वन कॉल करके प्रॉपर वे में समझाया जाएगा कि आपकी प्रॉब्लम क्या है और उसका सॉल्यूशन क्या होगा। नीचे फॉर्म है, उसको फिल करना ना भूलें, क्लियर। और नीचे कमेंट करें जो भी आपको क्वेश्चंस हैं, वीडियो को लाइक करें अगर आपको ये बातें समझ में आई हैं, एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जो लोग पैसे के लिए काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि अभी आपकी एज ट्वेंटी या ट्वेंटी टू है तो क्या आप जॉब ना करें, जॉब करो, वो पैसा कमाने के लिए इनिशियल अमाउंट कमाना ज़रूरी है, उसके बाद उस पैसे से काम कैसे करवाना है और पैसा बनाने के लिए इसको बोलते हैं स्किल्स। अब ये स्किल्स धीमे धीमे ग्रो की जाती है। I wish कि आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर है, बट मैंने काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट जो रियल लाइफ में मेरे साथ भी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं वो सारे यहाँ पे शेयर करने की कोशिश की है, ठीक है। सो किसी को भी कनेक्ट होना है हो सकते हैं, मेरा नंबर है eight zero seven seven five two one zero four three. यहाँ पर आप हाई करके मैसेज भेज सकते हैं। काफ़ी सारी चीज़ें मैं अपने स्टेटस पे अपडेट करते रहता हूँ व्हाट्सएप पे, तो आपको भी वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट वो चीज़ें देखने के लिए मिल सकती हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर, एंड इसी के साथ वीडियो बंद करता हूँ। I wish कि आपको ये कॉन्सेप्ट्स समझ में आए होंगे और अच्छे लगे होंगे। तो करना क्या है, नीचे कमेंट एंड वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा।